Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs. आज के सेशन में हम लोग Gujarat state electricity corporation limited का जो अभी 19 ऑफ फरवरी 2023 को, that means इसी साल पिछले महीने जो पेपर हुआ था गाइस, उसका हम लोग डिटेल एनालिसिस और कंप्लीट सॉल्यूशन देखने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस, 2023 में जो भी आप एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो, जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि किस तरीके से क्वेश्चंस का फ्रेमिंग आपको ध्यान में रखना होगा, जिस तरीके से नए नए प्रकार के जो आपको क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ये आपको इन सारे पेपर्स के माध्यम से आपको देखने को मिलेंगे। 19 ऑफ फरवरी दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस को ये पेपर हुआ था पिछले महीने में, उसका हम लोग कंप्लीट सोल्यूशन करने वाले हैं आज के सेशन में। विद्युत सहायक इलेक्ट्रिकल का एक पोस्ट आई थी, ठीक है, जिसमें 60 क्वेश्चन जो है टेक्निकल के आज हम लोग डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट है, वन बाय वन क्वेश्चन को देखना है और जो इन्फॉर्मेशन आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको 2023 के लिए प्रिपेयर करना है, चाहे वो जेई के एग्जामिनेशन हो, एई के एग्जामिनेशन हो, किस तरीके से क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछे जा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर Electrical Engineering MCQs पे नए हो गए, काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स है, अराउंड 53% एस्पिरेंट जो है, ठीक है, उन्होंने सब्सक्राइब करके रखा है, 47% एस्पिरेंट ने अभी तक अनसब्सक्राइब है, ठीक है। तो इसी तरीके से मैं आपको सेशंस प्रोवाइड कराते रहता हूँ। अगर आपने हमारे चैनल Electrical Engineering MCQs को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो अभी आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा और, और नोटिफिकेशन के बेल को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा, सो that आपको आने वाले इसमें कोई भी सेशन आता है, अपलोड होता है जल्दी से जल्दी, तो आपको उसका नोटिफिकेशन क्विकली मिल सके। सो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं गाइस। और अभी एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप इंग्लिश के लिए कोई भी आपको क्वेरी होगी, ठीक है, या फिर इंग्लिश का आपको एग्जामिनेशन में दिक्कत जा रही होगी, तो हमने एक जनरल इंग्लिश का जिसमें 10 मेजर टॉपिक्स के साथ में हमने कोर्स रिलीज किया गाइस, जो अभी इंट्रोडक्टरी प्राइस के ऊपर हमने सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में हमने आपको प्रोवाइड करा के रखा है, ठीक है। तो अगर आपको इसको ज्वाइन करना होगा गाइस, तो आप हमारे COACHIFY के एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो और आप इन सारे टॉपिक्स को अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर सकते हो गाइस। ये जो टॉपिक्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये जो IBPS recently examination conduct करने वाला है उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आप देख सकते हो। Common errors, selection of misspelled word, improvement of sentence, fill in the blank, cloze test, even if comprehension test, that means reading comprehension का भी हमने एक सेशन इसके अंदर डाल के रखा है। ये वीडियो कोर्स है गाइस, आप समझ लीजिएगा, ये ई बुक कोर्स नहीं है, इसमें वीडियोज हमने डाल के रखे और उसके प्रैक्टिस के लिए हमने ई बुक्स भी डाल के रखे इसके इस कोर्स के अंदर। काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे आपको ज्वाइन करने को मिलेगा, वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको उसको ज्वाइन कर सकते हो और आपके आने वाले एग्जामिनेशन महाजन को एजीए के लिए भी काम आने वाले। और इनफैक्ट जहाँ पे भी आपको इंग्लिश सेक्शन में एटलीस्ट 10 से 20 क्वेश्चन, 10 से 15 20 क्वेश्चन जहाँ पे भी पूछे जाते हैं उसके लिए डेफिनेटली काम आने वाले। इसके लिए आपको जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा के रखिए, COACHIFY का ऐप डाउनलोड कीजिएगा, वहां से आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, ओके। और दोनों भी app, that means Electrical Engineering MCQs और COACHIFY का ऐप को डाउनलोड करके रखिएगा, सो that important information जो है आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। अभी हम लोग हमारे सेशन को कंटिन्यू करते हैं और देखते हैं हमारा सबसे पहला क्वेश्चन। तो सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है? Which method is used to convert an electrical network into a single source of EMF with series resistance. काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने आपको बताया। देखिए गाइस, ये सिर्फ क्या कर रहे हैं आपको आजकल क्वेश्चन जो है ठीक है, उसमें आपको कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज में आपको पूछ रहे हैं। काफी सिंपल सा सॉल्यूशन, इसका करेक्ट आंसर है थेवेनिन थ्योरम। आपको थेवेनिन थ्योरम पता ही होगा। देखिए थेवेनिन थ्योरम में क्या होता है कि हमारे पास में हम लोग मल्टीपल सोर्सेज होने के कारण भी हम लोग एक वोल्टेज सोर्स निकाल लेते हैं इक्विवेलेंट, और उसके सीरीज में जो है एक थेवेनिन का रेजिस्टेंस हम लोग यहाँ पे लगाते हैं, ये वीटीएच और ये आरटीएच, और यहाँ पे हमारे पास में लोड रेजिस्टेंस कनेक्टेड रहता है। तो ये होता है हमारे पास में थेवेनिन इक्विवेलेंट सर्किट, ये इतना यहाँ तक का, ठीक है। तो ये हमें क्या बताता है, तो Thevenin theorem method is used to convert electrical network into a single source of EMF. That means ये इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, that means, uh, एक वीटीएच हमने एक वोल्ट, वोल्टेज सोर्स निकाल लिया जिसके सीरीज में एक रेजिस्टेंस है, तो ये हमारा थेवेनिन थ्योरम हो जाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, I hope आपको समझ में आएगा। Option B will be the correct answer in this case. Then the next question is, which of the following method is not used for the measurement of phase power? अभी भी रिसेंटली जितने भी हमने आपको पेपर कवर करा है जिसमें आपने देखने को मिला होगा कि not based question, मैंने आपको स्पेसिफिकली बताया कि not based question की प्रैक्टिस कीजिएगा करके। देखिए which of the following method is not used for measurement of three phase power. तो देखिए हम लोग फोर वाट मीटर मेथड ये जो है हम लोग ये इसके लिए यूज नहीं करते मेजरमेंट ऑफ पावर के लिए। हालांकि three watt meter method, one watt meter method और टू वाट मीटर मेथड जो है हम लोग जनरली यूज करते हैं, लेकिन ऐसा फोर वाट मीटर मेथड ऐसा कोई मेथोडोलॉजी नहीं है, तो ये हमारा इनवैलिड आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next question is find the equivalent Thevenin resistance across the terminal L and M. देखिए एल ये है हमारे पास में एल टर्मिनल और यहाँ पे हमारे पास एम, इसके अक्रॉस में थेवेनिन का रेजिस्टेंस निकालना है। अभी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पे 48 वोल्टेज का सोर्स है। आपको पता होगा कि हम लोग वोल्टेज सोर्स को थेवेनिन थ्योरम में जब भी सॉल्व करते हैं तो क्या करते हैं, हम लोग उसको शॉर्ट सर्किट करते हैं, लेकिन अगर उसका कुछ इंटरनल रेजिस्टेंस हो तो उसको हम लोग उसको रिप्लेस करते हैं बाय इट्स इंटरनल रेजिस्टेंस, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इस तरीके से रेजिस्टेंस को निकाल देंगे। अब ये 48 वोल्ट को आप भूल जाइएगा, यहाँ पे रेजिस्टेंस है मान लो टू ओहम्स का, ठीक है। तो ये देखो टू ओहम्स और ये सिक्स ओहम जो है हमारे सीरीज में कनेक्ट हो जाएगी, तो उसके कारण उसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना आएगा, यहाँ पे इस तरीके से निकाल लेते ये आ जाएगा एट ओहम्स का, ठीक है। और फिर यहाँ पे चौबीस ओहम का फिर से इसके पैरेलल में, ओके। और ये हमारे टर्मिनल कौन से हो गए, ये हो गया हमारे पास एल और ये हो गया एम। अभी हमें क्या करना है, सिंपली इसका जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो निकालना है, तो हम लोग किस तरीके से निकाल पाएंगे, ठीक है, एट मल्टीप्लाइड बाय ट्वेंटी फोर, ठीक है, और एट प्लस ट्वेंटी फोर, राइट। इसका जो करेक्ट आंसर आ जाएगा वो आएगा हमारे पास option A which is six ohms, okay. तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, charge of six point two eight into ten raised to power eighteen electron is known as, ठीक है, charge of six point two eight into ten raised to power eighteen electron, उसको हम लोग कहते हैं वन कूलम गाइस, वन एम्पियर मार्क करके मत आना, ऐसे ही फंडामेंटल क्वेश्चन में काफी कबार एस्पिरेंट गलतियां करके आते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन ये क्या रहता है हमारा, ये इक्विवेलेंट किसके, एलिमेंट्री चार्ज, ठीक है, बट ये निगेटिव साइन से हम लोग होल्ड करते हैं। That means जो हमारा जो चार्ज है वो जनरली कितना रहता है, one point six two One point six zero two रहता है, one point six zero two into ten to power यहाँ पे, यहाँ पे माइनस नाइनटीन कूलम्स रहता है, राइट। बट जो चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन जो है वो less than minus one point six zero two into ten power minus nineteen coulomb रहता है। लेकिन अभी आप देखिएगा, इसीलिए आपका जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है एक कूलम चार्ज में वो कितना हो जाएगा, one C will be equal to one upon, देखिए one upon one point six zero two into ten to power minus nineteen, जिसका इक्विवेलेंट जो आता है हमारे पास में वो आता है सिक्स पॉइंट टू फाइव अराउंड, ठीक है, into ten to power eighteen, right. तो यही हमारा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा जो कि हमारे पास ऑप्शन डी में गिवन। ओके, सो बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कहना है हमारे पास, what is the ratio of spark over voltage of a insulator of an insulator and n times of the spark over voltage of a one insulator is called. उसको हम लोग कहते हैं स्ट्रिंग एफिशिएंसी। गाइस ध्यान में रखिएगा, insulation factor, factor of insulator power, efficiency of insulator ऐसे ऑप्शन नहीं है, इसका करेक्ट नहीं होगा। देखिए आप देख सकते हो स्ट्रिंग एफिशिएंसी हम लोग कैलकुलेट करते हैं, ये हमें क्या बताता है, V string upon N multiplied by, ठीक है, V nearest to the disc, ये हमारा स्ट्रिंग एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो यही हमारा बताया, ratio of spark over voltage of an insulator and n times of spark over voltage of one insulator is called the string efficiency, right. Option D इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, which of the following term is related to the termination of execution of a program and return control to the operating system? देखिए फंडामेंटल है, समझा देता हूँ क्या है कि इसमें से कौन से टर्म है चारों में से जो रिलेट करते हैं termination of execution of program. Termination of execution of program का मतलब होता है कि हम लोग कोई भी मान लो एक प्रोग्राम रन हो रहा होगा, टर्मिनेट करना मतलब उसको वहीं पर रोक देना, ओके, जो प्रोग्राम एग्जीक्यूट होने वाला था, ओके। और ये क्या करता है, रिटर्न कर देता है हमारे इस कंट्रोल ऑपरेटिंग सिस्टम को। मान लो आपने कोई सॉफ्टवेयर चला, एक प्रोग्राम रन कर, करा दिया तो आपके इंस्ट्रक्शन लोड हो रहे, आप आपने टर्मिनेट कर दिया, अबॉर्ट कर दिया यहाँ पे, ठीक है, ये क्या हो गया, यहीं पे स्टॉप हो जाएगा और यहाँ पे कंट्रोल जो है हमारे पास ऑपरेटिंग सिस्टम के पास फिर से रिटर्न हो जाएगा। तो ये हमारा इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा अबॉर्ट, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट नहीं होगा, एक्सेस नहीं होगा और एडर नहीं होगा। काफी सिंपल जो ऑप्शन दिए थे, आप डायरेक्टली एलिमिनेट करके भी आंसर मार्क कर सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में question number seven, which of the following parameters can be changed by a two winding transformer. देखिए टू वाइंडिंग ट्रांसफार्मर, ठीक है, इसके कारण हम लोग कौन से फैक्टर्स को चेंज कर सकते हैं। देखिए सेकेंडरी वोल्टेज को हम लोग चेंज कर पाएंगे, लोड पावर फैक्टर को हमारे हाथ में रहता है कि नहीं, वो डिपेंड करता है लोड के ऊपर। सेकेंडरी पावर, देखिए पावर कभी भी चेंज नहीं होता है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया था ट्रांसफार्मर में, right, it is changes from उसका करंट या फिर वोल्टेज का मैग्नीट्यूड चेंज होता है, लेकिन पावर हम लोग चेंज नहीं करते। प्राइमरी फ्रीक्वेंसी आपको पता होगा, फ्रीक्वेंसी कभी भी चेंज नहीं होती है ट्रांसफार्मर में, राइट। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option A secondary voltage, right. So बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, the resistance between opposite faces of a centimetre cube of any material is known as, ठीक है, रेजिस्टेंस बिटवीन अपोजिट फेसेस, ठीक है, ये मान लो वन सेंटीमीटर का एक क्यूब का कोई भी मटेरियल हो गया मान लो, ठीक है, हम लोग थ्री डी इमेज बना दिए। इसका जो ये फेस है इस साइड से, ठीक है, और ये एक साइड से, इसने हमने टर्मिनल कनेक्ट कर दिया, राइट। तो इसके बीच का जो रेजिस्टेंस है उसको हम लोग क्या कहेंगे, रेजिस्टिविटी गाइस। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। देखिए रिलक्टेंस, कंडक्टिविटी, इंपिडेंस नहीं होगा। इंपिडेंस का बात है जब हमारे पास में कैपेसिटर्स और इंडक्टर्स इंट्रोड्यूस होते हैं सर्किट में, नहीं। रेजिस्टेंस, रेजिस्टिविटी क्या है, रेजिस्टेंस ये क्या है हमारे पास, ये प्रॉपर्टी क्या है, it is resistance between opposite faces of a metre cube of a material, ठीक है। एक पर्टिकुलर मीटर क्यूब है, ठीक है, एक सेंटीमीटर का हो गया, जो भी हमारे पास साइजिंग अवेलेबल है उसका, उसकी रेजिस्टिविटी होगी। That means इस मटेरियल की इस एरिया के लिए कितना रेजिस्टेंस है वो रेजिस्टिविटी में हम लोग कैलकुलेट करते हैं। ओके, तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which of the following line uses three phase four wire system. आपने देखा होगा गाइस, जितने भी मैंने आपको चीजें पढ़ाई, चाहे वो रेगुलर सेशन के अंदर हो चाहे कोर्स के अंदर हो, मैंने आपको हर बार बताया कि क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम किया जा सकता है, और वही तरीके के आपको ये इस पिछले महीने में भी आपको ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। थ्री फेज फोर वायर हम लोग जो है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए यूज करते हैं। अब कौन से लो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन लाइन के लिए यूज करते हैं। आपके घर पर जो ये जो सप्लाई आता है ना आपके घर पर, ठीक है, तो मान लो ये तीन फेजेस हो गए, आर वाई बी, और ये हो गया हमारे पास में न्यूट्रल, ठीक है। तो जो आपका घर है मान लो यहाँ पे, ठीक है, तो इसमें से कोई भी फेज और एक न्यूट्रल यूज किया जाता है। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में यूज होता है, लो वोल्टेज डिस्ट्रीब्यूशन, जहाँ पे हम लोग 440 वोल्ट 50 हर्ट्ज थ्री फेज एसी supply का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब मुझे बताइएगा कि लो सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन में कौन सा वोल्टेज यूज करते हैं, ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following produces the same property और characteristics in either direction of polarity. Either direction मतलब ये डायरेक्शन ऑफ करंट यहाँ हो, लेफ्ट टू राइट हो या फिर राइट टू लेफ्ट हो, ठीक है, तो वो हमारे बायलैटरल सर्किट में कोई भी चेंज नहीं होता। मतलब क्या है कि अगर हमारा रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, ये मान लो आर है, ठीक है, कोई भी इसका वैल्यू हो सकता है, करंट अगर लेफ्ट टू राइट जा रहा है या फिर राइट टू लेफ्ट आ रहा है, ठीक है, तो भी इसके ऊपर इसका कोई फर्क नहीं पड़ता, इसकी प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, ठीक है। मतलब कि जो जितना ड्रॉप इसमें प्रोड्यूस होने वाला हो तो उतना तो होगा ही होगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि ये करंट लेफ्ट टू राइट जा रहा है तो मान लो ये टेन वोल्ट का आ रहा है और राइट टू लेफ्ट आ रहा है तो फिफ्टीन वोल्ट का आ रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। That means ये सर्किट बायलैटरल है। ये क्या करता है, अलाउ करता है करंट को दोनों डायरेक्शन में फ्लो होने के लिए। लेकिन अगर यूनिलैटरल की बात किया जाए, यूनिलैटरल भी आ सकते हैं तो वो उसमें आता है हमारे पास में डायोड, ठीक है। अगर ये फॉरवर्ड बायस है तब जाके करंट हमारे साइड से फ्लो होगा, ठीक है। अगर रिवर्स बायस है तो हमारा यहाँ पे करंट ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो ये यूनिलैटरल बायलैटरल सर्किट भी हमने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा option A. Okay, next question is which of the following DC motor has the highest torque and at a low speed according to the speed torque characteristics. वो होती है हमारे पास सीरीज मोटर। सीरीज मोटर का कैरेक्टरिस्टिक्स मैंने आपको ऑलरेडी बता चुका होगा, ठीक है। ये क्या है, मान लो स्पीड और टॉर्क के कैरेक्टरिस्टिक्स में लो स्पीड पे हाई आरपीएम और हाई स्पीड पे लो आर, हाई स्पीड पे हमारा लो टॉर्क देखने को मिलता है। That means high torque जब होता है, ठीक है, तब हमारी स्पीड जो है वो लो होती है, और जब हमारा लो टॉर्क होता है तब हमारी स्पीड हाई होती है। ऐसा इन्वर्ट कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखने को मिलता है। तो ये ऐसा जो कौन सा मोटर होता है जिसका कैरेक्टरिस्टिक इस तरीके से रहता है, वो होता है हमारा डीसी सीरीज मोटर। काफी बार हम लोग पढ़ चुके हैं, फंडामेंटल क्वेश्चन है। Next question is what is the equivalent resistance of a circuit shown in the above figure if R1 is equal to 20 ohm. ये देखो R1 जो है ये 20 है और R2 जो है ये फोर्टी है। इस तरीके से सर्किट है गाइस, इसका जो आंसर की थी, इसमें प्रॉपर ये आया नहीं, ठीक है। अब देखिए ग्राउंडेड है मतलब ये ऑटोमेटिकली कनेक्टेड है, ऐसा समझिएगा मत कि ओपन है करके जीरो आप मार करके आ गए, ठीक है। ये प्लस माइनस, ये आर वन है यहाँ पे और ये जो है हमारे पास are to, right. तो आर वन में जो है हमारे पास में ट्वेंटी और R two into R two जो है फोर्टी ओम्स का, ठीक है। तो ये पैरेलल में कनेक्टेड है, तो हम लोग क्या करेंगे, ट्वेंटी और फोर्टी है तो हमने डायरेक्टली कर सकते हैं sir, twenty into forty upon twenty plus forty will be equals to sixty, one आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, ठीक है। Forty divide by three will be thirteen point three three, option C इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। Next question is which of the following is not a part of combinational circuit. मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया गाइस, जितने भी हम लोग कह सकते हैं ऑलमोस्ट सिक्सटी क्वेश्चन, ठीक है, एक क्वेश्चन छोड़ के, ठीक है, ऑलमोस्ट जो है फिफ्टी नाइन क्वेश्चन जो हमने रेगुलर सेशन के अंदर कोर्सेज के अंदर जो पढ़ा है वही आपको पूछे गए, ठीक है। ओके, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा वो होगा हमारा मेमोरी, ठीक है। देखिए आउटपुट वेरिएबल, लॉजिक गेट और इनपुट वेरिएबल हमारे कॉम्बिनेशन सर्किट के पार्ट है, लेकिन हमारे पास मेमोरी जो है तो इसका ये जो है हमारा कॉम्बिनेशन सर्किट का कोई इंटीग्रल पार्ट नहीं है, ठीक है। मेमोरी हमारे फ्लिप फ्लॉप में आती है, जो यहाँ पे one bit of information store की जाती है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Okay, next question is which type of resistor has a connection along the resistance material, ठीक है। रेजिस्टेंस मटेरियल के अलोंग इसमें से कौन सा एक हमारा एक टाइप ऑफ रजिस्टर है, ठीक है, वो है हमारे पास टैप्ड रजिस्टर। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए टैप्ड रजिस्टर मतलब क्या होता है कि एक मान लो स्टैंडर्ड रजिस्टर हमारा कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है, जिसका वैल्यू हो सकता है हमारा मान लो लाइक फोर पॉइंट सेवन kilo ohms, लेकिन ये जो रेजिस्टेंस है इसको हमें वेरी करना होगा, या फिर हमारे पास टैप रेजिस्टेंस में इस तरीके से रहता है कि यहाँ से यहाँ तक मान लो वन के ओम्स आ गया, यहाँ से यहाँ तक अगर हमने इस टर्मिनल को हमने कॉमन कनेक्ट कर दिया, ठीक है, यहाँ पे, और यहाँ पे अगर हमने कनेक्ट किया सेकंड टर्मिनल, तो इसके बीच का जो रेजिस्टेंस दिखाई देगा वो टू थ्री रहेगा, या फिर अगर हमने यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक, तो ये मान लो फोर ओम्स रहेगा, फोर किलो ओम्स रहेगा, जो भी हमारे पास वैल्यू रहेगी, तो ये टैपिंग्स यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है। जैसे अपनों आपने देखा होगा कि ऑटो ट्रांसफार्मर में टैपिंग्स रहती है, ठीक है, तो इस केस में हमारे पास में हमारे पास जो रेजिस्टेंस है वो वेरी कर सकते हैं बाय यूजिंग this tap. तो हमने वन टू टू कनेक्ट कर दिया तो अलग वैल्यू दिखाएंगी, वन टू थ्री रहेगा तो इसमें ज़्यादा वैल्यू दिखाएगी, ठीक है, और वन टू फोर रहेगा तो उससे भी ज़्यादा रहेगा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is what is the octal equivalent of a decimal number thirty three. Decimal में थर्टी थ्री हमारे पास में, thirty three to the base ten, इसको हमें ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। ऑक्टल का बेस यूनिट को कितना रहता है, एट रहता है, राइट। तो अब देखिएगा डायरेक्टली मैंने आपको इसका कन्वर्जन बताया था, ये हमारे पास थर्टी थ्री है, इसको हम लोग जिससे जिसका हम हमें निकालना होगा, जैसे ऑक्टल में निकालना है तो उससे हम लोग डिवाइड करना शुरू कर देते हैं एट, ठीक है। तो four, four into eight will be thirty two, और ओके ओके यहाँ पे रिमाइंडर आएगा हमारे पास में वन, ठीक है। इसको हम लोग फिर से एट से डिवाइड कर देते हैं, यहाँ पर हमारे पास जीरो ही आएगा, ठीक है, और इस केस में हमारे पास में रिमाइंडर आएगा फोर, ओके। तो हम लोग यहाँ पे जीरो आएगा, फिर से हमारे पास बॉटम टू लाइक ये जो जीरो है एज it is रहेगा, बॉटम टू अप हम लोग अप्रोच करते हैं इसमें, ठीक है। तो ये हमारे पास आया फोर्टी वन, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ऑक्टल नंबर हुआ फोर्टी वन में, ठीक है। इसके लिए नंबर सीरीज का भी मैंने सेशन डाल के रखा है, अगर आपको इस तरीके से कन्वर्जन में दिक्कत जा रही होगी तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर देता हूँ, अगर किसी को नहीं मिल रही होगी, ठीक है, तो आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following material is not used as an insulator on a overhead transmission line.
इन चारों ऑप्शन में से जो है हमारे पास में हम लोग ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन में एज अ इंसुलेटर यूज नहीं करते, तो वो है हमारे पास मैग्नीशियम। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। देखिए ग्लास भी हम लोग यूज करते हैं, पोर्सिलिन भी यूज करते हैं और स्टेटाइट भी हम लोग यूज करते हैं, लेकिन मैग्नीशियम जो है हम लोग उसके लिए एज ए इंसुलेटर यूज नहीं करते, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा option A. Next question is which of the following is not used as a test function in a time response system. Time response system ने आपने देखा होगा हम लोग इंपल्स फंक्शन का भी इस्तेमाल करते हैं, साइनोसाइडल फंक्शन का भी इस्तेमाल करते हैं, स्टेप फंक्शन ये भी काफी इंटीग्रल हमारा फंक्शन होता है, लेकिन ट्रायंगल फंक्शन हम लोग यूज नहीं करते, ठीक है, as a in a time response system. तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, find the wattage of 5 kilo ohm resistance connected with 200 volt supply. इसके लिए हमने आपको फॉर्मूला बताया था, P is equal to V square divide by R। हमें क्या निकालना है, find the wattage, that is power निकालना है, तो वोल्टेज कितना हमारे पास में 200, ठीक है, 200 का स्क्वायर 200 इंटू 200 डिवाइड बाय हम लोग रेजिस्टेंस कितना है 5 किलो ओम, तो हम लोग 5000 लिख सकते हैं। यहाँ पे कितना आ जाएगा वन जा, ओके, और ये आ जाएगा हमारे पास में 25 जा, ठीक है, तो 200 divide by 25 will be equal to 8। Option A इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, 8 वाट इसका पावर रहेगा। Next question is which are the following condition of a valence band electrons of an atom defines the conductor. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ घुमा फिरा के पूछा गया। कंडक्टर में जो वैलेंस बैंड इलेक्ट्रॉन रहते हैं उसका किस तरीके से डेफिनेशन, डेफिनेशन रहता है। देखिए कंडक्टर अगर हम लोग बात किया जाए तो उसमें लेस देन 4 इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं, राइट, लेस देन 4 इलेक्ट्रॉन रहते हैं उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में, ठीक है, आउटर मोस्ट शेल में, ठीक है। और सेमीकंडक्टर की बात किया जाए, ठीक है, तो उसमें प्योरली 4 रहते हैं, ठीक है, वो हमारे 4 रहते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन जब हमारे 4 रहते हैं हम लोग उसको कहेंगे कि सेमीकंडक्टर है, ठीक है। और इंसुलेटर की बात किया जाए तो जब इसको मोर देन 4 रहते हैं, ठीक है, तो वो एज अ नॉन मेटल या फिर हमारा इंसुलेटर करके वर्क करता है गाइस, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Atom with fewer than 4 valence electrons, हम लोग उसको कैटेगरी करेंगे कि वो हमारा कंडक्टर है करके, ठीक है। Next question is which are the following components is not used in a digital circuit. Digital circuit में इसमें से कौन सा कंपोनेंट यूज नहीं किया जाता है? देखिए ट्रायक, ठीक है, ट्रायक यूज नहीं किया जाता। हालांकि डायोड, कैपेसिटर और इंडक्टर और ट्रांजिस्टर का इस्तेमाल किया जाता है डिजिटल सर्किट में, ट्रायक हम लोग यूज नहीं करते। ट्रायक हमारे पावर सेमीकंडक्टर डिवाइस के अंदर एक मोड़ आ जाता है, ठीक है। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है हमारा guys, which is a correct equation for a charge if two capacitor C1 and C2 are connected in a parallel. दो हमारे पास में कैपेसिटर्स हमने पैरेलल में कनेक्ट करके रखे गाइस, ठीक है, और उसका जो वोल्टेज है उसके अक्रॉस है 1 वोल्ट, राइट। इसके अक्रॉस में हमने जो वोल्टेज लगा के रखा है वो 1 वोल्ट है। अब देखिए मान लो C1 हो गया और ये C2 हो गया। आपको पता है जब भी कैपेसिटर्स पैरेलल में कनेक्टेड रहते हैं उनका एडिशन होता है, ठीक है। C equivalent अगर हम निकालते हैं C total तो हो जाएगा C1 plus C2, okay. और एक फॉर्मूला पता होगा Q is equal to क्या होता है, C into V, right. तो टोटल कैपेसिटेंस कितना है हमारे पास में, C1 plus C2 multiplied by हमारा वोल्टेज हो जाएगा Q is equal to. यही से हमने फार्मूला से आंसर निकाल लिया, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। I hope आपको ये सारे बेसिक क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे गाइस।
सो अभी हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। So the next question is the time period required for output to reach half of the final output in a control system is known as. ठीक है, काफी सिंपल सा क्वेश्चन है। ये भी हमने कंट्रोल सिस्टम का हमारा जो रेगुलर यूट्यूब सेशन है उसके अंदर भी हमने डिस्कस किया था। उसको हम लोग कहते हैं डिले टाइम गाइस। अब डिले टाइम मतलब क्या है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा टीडी करके, ठीक है, और टीडी का जो यहाँ पे मार्किंग दिखाई दे रहा है वो है हमारे पास पॉइंट, वो पॉइंट फाइव तक की। मतलब क्या है इसका, ऐसा टाइम पीरियड, इतना टाइम पीरियड जो रिक्वायर्ड रहता है हमारा आउटपुट जो है to reach half of the final output in a control system, ठीक है। ये जो, अ, फुल फाइनल वैल्यू हमारी कितनी है, वन है, मान लो इसको हंड्रेड परसेंट कंसिडर कर लेते हैं, और यहाँ पे जो पॉइंट फाइव है मतलब क्या है, फिफ्टी परसेंट वैल्यू जो, जो रिस्पॉन्स हमें दिखाई दे रहा है, आपको जो रेड कलर का हमारा रिस्पॉन्स दिखाई दे रहा होगा, ये यहाँ तक पहुंचने के लिए जो हमें टाइम रिक्वायर्ड रहता है उसको हम लोग कहते हैं डिले टाइम गाइज। ऑप्शन इसका ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, उसको हम लोग कहते हैं डिले टाइम। उसी तरीके से आपको राइज टाइम क्या होता है, पीक टाइम क्या होता है और सेटलिंग टाइम क्या होता है, ये सारी टर्मिनोलॉजीज पता होनी चाहिए इन टर्म्स ऑफ डेफिनेशन, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर था हमारा ऑप्शन ए। अब देखिए इसका मैं क्या होता है, मैक्सिमम पीक ओवरशूट का फॉर्मूला क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको छोटी छोटी चीज़ें जो होती है आपको पता होना चाहिए, ठीक है। According to the tolerance band, काफ़ी कबार सेटलिंग टाइम ही हमें क्वेश्चन में पूछा जाता है, उसका फॉर्मूला एज इट इज या फिर उसके ऊपर न्यूमेरिकल। इस तरीके से आपको कंट्रोल सिस्टम के ऊपर ये काफ़ी कॉमन से क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन में डेफिनेटली यूजफुल रहेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following is an application of power electronics. Power electronics का इसमें से कौन सा एक एप्लीकेशन है, इन्वर्जन। इन्वर्टर करके जो हम लोग यूज करते हैं उसमें पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के device S C R, thyristor, I G B Ts वगैरह यूज होते हैं। Multiplexing, encoding, digital wrist watch में हम लोग पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अब देखिए क्वेश्चन में क्या था, इन्वर्जन, ठीक है। इन्वर्ट करना मतलब क्या होता है, एसी टू डीसी या फिर डीसी टू एसी, ठीक है, one and the same thing, ठीक है। इन्वर्ट करना, इसमें क्या है, आपको बोला गया है कि आपको इन्वर्जन, इन्वर्टर करके ऐसा ऑप्शन नहीं दिया, इन्वर्जन दिया है ताकि आप कंफ्यूज हो सको। तो इन सारे के ऑप्शंस को आपको अच्छी तरीके से मार्क करके आपको आना होगा, ठीक है। जरूरी नहीं है कि आपको हर बार कॉमन से ऑप्शन देखने को मिले, लेकिन आपको थोड़ा सा आईक्यू लगा के, बेसिक इंटेलेक्चुअल लगा के आप इस तरह ऑप्शन को एलिमिनेट करके करेक्ट आंसर मार्क कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस हमारा, which of the following filter is not used for electrical wave filter. इसमें से कौन सा फिल्टर जो है इसमें हम लोग इलेक्ट्रिकल वेव फिल्टर में यूज नहीं करते, तो वो है हमारा Carolina filter. Option D, option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। देखिए लो पास, हाई पास और बैंड, बैंड पास फिल्टर भी हम लोग इसको कहते हैं। बैंड एलिमिनेटेड है, ठीक है, बट बैंड पास फिल्टर भी हम लोग इसका सेकेंडरी नाम लिख सकते हैं। One and the same thing ये, बट कैरोलिना फिल्टर हम लोग यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वेव फिल्टर में इस्तेमाल नहीं करते। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया हमारे पास में, which of the following instrument continuously store the variation of electrical quantity for a particular time span. आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ गाइस, ऐसा हमारा जो रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट रहता है, ठीक है, वो हमारे टाइम के साथ में इंटीग्रेट होता है। दैट मीन्स टाइम के साथ वो हमारे जो क्वांटिटी है, ठीक है, मान लो, अ, लोड कर्व है हमारा, ठीक है, लोड कर्व के हमारा जितना हमारे पास मैक्सिमम पीक है या फिर हम लोग कह सकते हैं लोड यूटिलाइज कर रहे हैं किलोवाट गीगावाट में विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, ठीक है, तो वो भी हमारा एक रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट ही रिकॉर्ड करेंगे उसको, ठीक है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा।
Which of the following instrument continuously store the variation of electrical quantity? Variation of electrical quantity चाहे कुछ भी हो सकती है, जैसे हमारा पावर कंजम्पशन हो गया, कितना वाट हमने कंज्यूम किया over a period of time, तो हमारा रिकॉर्डिंग इंस्ट्रूमेंट ही करेगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। मुझे बताइएगा एक example integrating type of instrument का, ठीक है। Next question is what is called if the system has some roots with real parts equal to the zeros but none with a positive real part. उसको हम लोग कहते हैं मार्जिनली स्टेबल सिस्टम गाइस। मैंने आपको कंट्रोल सिस्टम में आपको ऑलरेडी पढ़ा के रखा होगा गाइस कि अगर हमारे आ, सारे जो रूट्स है जे ओमेगा एक्सिस पर रहता है ना, तब हमारा मार्जिनली स्टेबल ये सिस्टम रहता है। अगर रिपीटेड रूट्स है हमारे जे एक्सिस पे, ठीक है, तो हम लोग उसको एब्सोल्युटली अनस्टेबल करके मार्क करते हैं, ठीक है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following is used to attenuate high frequency component in an analog signal. Analog signal में इसमें से कौन सा हम लोग फिल्टर यूज करेंगे to attenuate the high frequency component, ठीक है, तो वो है हमारा RC low pass filter. Option D इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए आरसी लो पास फिल्टर का कैरेक्टरिस्टिक कुछ इस तरीके से हमें देखने को मिलता है, ठीक है। हमारा कुछ रिस्पॉन्स जो है ये इस तरीके से हमें आउटपुट इसका देखने को मिलता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is MCT is an improvement. अब देखिए एमसीटी देख के आपको काफी सा बार ये कंफ्यूजन सा हो रहा होगा। एमसीटी मतलब क्या होता है? एमओएस कंट्रोल थायरिस्टर, ठीक है, मॉस कंट्रोल थायरिस्टर। ये एक हमारा इंप्रूवमेंट है ओवर अ थायरिस्टर, जिसमें with a pair of MOSFET to switch the current. ये हमारा, जैसे आपको आईजीबीटी का ऐसा एक आध बार को भी क्वेश्चन देखा होगा आपने, ठीक है, कहता है IGBT is an improvement over a BJT, जहाँ पे क्या है हमारे पास में, उसमें मॉसफेट यूज किया जाता है to turn on and turn off the current. उसी तरीके से मॉसफेट क्या है, it is a improvement over, ये इंप्रूव्ड वर्जन है थायरिस्टर का with a pair of MOSFET to switch the current. Option B यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। काफी यूनिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, नए क्वेश्चन से आपको आने वाले समय में डेफिनेटली पूछे जा सकते हैं, ठीक है। Next question is which of the following material is not use to make a fuses. Fuse को बनाने के लिए इसमें से कौन सा मटेरियल यूज नहीं किया जाता है, तो वो है हमारे पास पैलेडियम। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। ले सिल्वर, लीड एंड टीन के कॉम्बिनेशन को हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। Next question is which of the following is not a property of transmission line. Transmission line की इसमें से ट्रांसमिशन लाइन कंडक्टर की इसमें से कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है बोला गया, तो वो हमारा ब्रिटल नहीं होना चाहिए वो, ठीक है। अब तो डक्टाइल, ब्रिटल क्या होता है, मैलेबल, ये मटेरियल की प्रॉपर्टी आपको जरूरी पता होना, जरूर पता होना चाहिए गाइस, क्योंकि आपको दिखाई दे रहा होगा कि ऑप्शन बी में लो कॉस्ट है, डेफिनेटली कॉस्ट लो होनी चाहिए, लो स्पेसिफिक ग्रेविटी होनी चाहिए और उसकी कंडक्टिविटी हाई होनी चाहिए। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन को देखते ही बाकी ऑप्शन को आप एलिमिनेट कर सकते हो गाइस, सिंपल सा क्वेश्चन था। एक चीज आपको और रिमाइंड कराना चाहता हूँ ये सारे जो क्वेश्चन है हमारे यूपीपीसीएल जेई के कोर्स में से डेफिनेटली पूछे गए गाइस, जो आपको मैंने स्टार्टिंग से बताते आ रहा हूँ। अगर एक उसको ज्वाइन कर लोगे तो आप एक साल के लिए आप देख सकते हो कि पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन आप बूस्टअप कर दोगे आपके, जितना आप रेगुलरली पढ़ रहे होगे उसमें आप वैल्यू एडिशन कर दोगे और आपकी रफ्तार जो है तेज़ हो जाएगी आपकी पढ़ाई की, ठीक है। ये काफ़ी सारे डेफिनेटली काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स का फायदेमंद रहा है। कंप्लीट ऑल ओवर इंडिया चलता है ये कोर्स और इसमें सारे टॉपिक्स आप देख सकते हैं, अराउंड 28 टॉपिक्स है। दो टॉपिक्स को हम लोग एग्जामिनेशन के पहले भी एडअप करने वाले। इसमें यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज के बदले हमने पीएलसी का भी एक सेशन ऐड करके रखा गया, तो ये भी आपको बातें ध्यान में रखनी होगी। इंपॉर्टेंट है, कोर्स को ज्वाइन करिएगा, ओके, आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए डेफिनेटली काम में आएगा। इसका जो कूपन कोड है जल्दी एक्सपायर होने वाला है जे ट्वेंटी, इसलिए मैं बता रहा हूँ कि मार्च में कोई भी टाइम पे ये कूपन एक्सपायर हो सकता है, इसलिए इसका मैक्सिमम बेनिफिट उठा दीजिएगा। और ये सारे जो सेशन है आप देख सकते हो, वीडियो कोर्स है गाइस, ऐसा नहीं कि हमने ई बुक्स देखना है, ये सारे वीडियो कोर्सेज है विद ई बुक के साथ में एप्लीकेशन के ऊपर आप पढ़ सकते हो। थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में कंप्लीट एक साल भर के लिए कोर्स आप ज्वाइन करके अच्छी तरीके से इसे प्रिपरेशन कर सकते हो। साथ ही साथ आपको जो मैंने इंग्लिश का कोर्स बताया वो हमारे COACHIFY- के एप्लीकेशन के ऊपर मिल जाएगा। दोनों भी आपके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अभी हम लोग हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन क्या कह रहा है, which is preferred for reducing the oscillation of deflection pointer in a PMMC type instrument. समझने की कोशिश कीजिएगा ये सेम हमने क्वेश्चन पढ़ाया था। क्या आपको पता नहीं कि पीएमएमसी टाइप ऑफ इंस्ट्रूमेंट में कौन सी डैम्पिंग यूज की जाती है? ऐसा अगर क्वेश्चन पूछते तो आप डायरेक्टली एडी करंट मार्क करके आते। लेकिन यहाँ पे क्या बोला गया, सिर्फ घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा गया कि इसमें से कौन सा जो डिफ्लेक्शन पॉइंटर रहता है, जो पॉइंटर है ऐसा ऑसिलेट होता रहता है, ठीक है, उसको डैम्प करने के लिए, उसके जो ऑसिलेशन है कम करने के लिए पीएमएमसी टाइप इंस्ट्रूमेंट में कौन सा मेथोडोलॉजी यूज किया जाता है, ठीक है, तो उसमें एडी करंट डैम्पिंग का इस्तेमाल करते हैं। इसी को क्या कहते हैं, रिड्यूसिंग द ऑसिलेशन को हम लोग क्या कहते हैं, डैम्पिंग, ठीक है, इसी को हम लोग टर्मिनोलॉजी, इसलिए क्या किया कि आप समझ पाएंगे कि इसमें क्वेश्चन का घुमा फिरा के आपको पूछ लिया गया, ठीक है, क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज कर दी ताकि आप कंफ्यूज होकर गलत आंसर मार्क करके आओ। आपको ये तो पता होगा, ये तो हालांकि हालांकि हमने कोर्स में भी पढ़ा के रखा है पीएमसी टाइप सारे इंस्ट्रूमेंट के, हालांकि हमने जो डैम्पिंग है ये आपको बता के रखिए टेबल के और चार्ट के माध्यम से, वो अगर आप उतना ध्यान में रख लेते हो तो क्वेश्चन किस तरीके से भी पूछा जाए तो आप डेफिनेटली मार्क कर सकते हो। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which type of transmission line produces the Ferranti effect. इसमें से कौन सा transmission line Ferranti effect produce करता है? Long transmission line with no load, ठीक है, विथ नो लोड, ठीक है। Long transmission line with heavy load option में गिवन है, गलत हो जाएगा, लेकिन विदाउट लोड अनलोडेड लाइन में क्या होता है कि रिसीविंग एंड वोल्टेज जो है ग्रेटर हो जाता है। जैसे अगर हम लोग मान लो एग्जांपल की तरफ से देखते हैं 132 केवी हम लोग सेंडिंग एंड में से भेज रहे हैं, लेकिन रिसीविंग एंड में हमें दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे 132 किलो वोल्ट, 132.5 किलो वोल्ट दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि यहाँ पे कहीं पे हमने जनरेटर लगा दिया, लेकिन ऐसा क्या होता है कभी कभी due to the line capacitance, ठीक है, लाइन कैपेसिटेंस के माध्यम से अनलोडेड लाइन में सेंडिंग एंड वोल्टेज से ज़्यादा हमारा रिसीविंग एंड वोल्टेज होता था। इसी इफेक्ट को हम लोग कहते हैं फेरांटी इफेक्ट। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is identify the logic gate shown in the above figure. Not gate mark करके आए होंगे काफी सारे रेस्पॉन्स, गलत हो जाएगा। यहाँ पे नॉट गेट में इस तरीके से बबल रहता है guys, okay.
ओके, इस तरीके से होता है हमारा नॉट गेट. लेकिन अगर आपको ये इस तरीके से डायोड, डायोड के जैसा सिंबल दिखाई दे रहे, ठीक है, तो ये सिर्फ बफर रहता है गाइस, ठीक है। बफर में मीन्स इसको आइसोलेशन के लिए हम लोग पर्पस के लिए यूज करते हैं जनरली। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which is the following law of close circuit given as a sum of potential rise equal to the sum of potential drop. Kirchhoff's voltage law होता है गाइस। मैं आपको बताता, मान लो आप नंबर ऑफ रेजिस्टेंसेस है, एलिमेंट्स कनेक्टेड है, तो जितना पोटेंशियल राइज होता है उतना ही हमारे पास equal to the potential drop होता है, ठीक है। मान लो हमारे पास जितना हमारे पास सोर्स वोल्टेज है, ठीक है, पोटेंशियल राइज हो रहा है, उतना हमारे पास पोटेंशियल ड्रॉप होगा। मान लो यहाँ पे 10 वोल्ट का सप्लाई है और आप इनके अक्रॉस में ड्रॉप हो रहा होगा, तो जितना सेंड किया जा रहा है उतना यहाँ पे ड्रॉप का इक्वल हो जाता है, इक्वेट कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास, which of the which is the oldest member and head of the power electronics device family, ठीक है। किस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम अप किया गया, ठीक है। ओल्डेस्ट मेंबर मतलब सबसे ओल्डेस्ट हमारा पावर इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट या फिर डिवाइस कौन सा है, वो है हमारे पास S C R, G T O, M C T, R C T, ये नया आ चुके हैं guys, but silicon control rectifier जिसमें हमारा डायोड जैसा सिंबल रहता है, लेकिन यहाँ पे गेट का प्रेजेंट होने के कारण, ठीक है, हम लोग इसको पल्सेस देने के, पल्सेस दे के हम लोग इसको एक्टिवेट कर सकते हैं एट सर्टन फायरिंग एंगल, ठीक है। तो हमारे पास सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर ये सबसे ओल्डेस्ट है हमारा गाइस, ओके। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए देखते हैं हमारा question, what is the path for a data out of a computer is called, उसको हम लोग कहते हैं output. What is the path for a data out of a computer is called, ठीक है, आउटपुट को जो है रहता है, ठीक है, जहाँ पे डेटा आउट मिलता है वही हमारा आउटपुट है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ऑप्शंस को इस तरीके से क्वेश्चन दिए जाते हैं। होता क्या कि हम लोग एग्जामिनेशन को गाइस काफ़ी कबार काफ़ी टफ समझ लेते हैं और उसके अकॉर्डिंगली आंसर को मार्क करके, लेकिन आपको कैजुअली लेना है एग्जामिनेशन को, आपको फंडामेंटल आपका जो माइंडसेट है पॉजिटिव रख के और न्यूट्रल रख के इस क्वेश्चन को इस तरीके से अटेम्प्ट करना होगा, ठीक है। Next question is which of the following is not type of electrical engineering material. इसमें से Electrical Engineering मटेरियल कौन सा है? कंडक्टर होता है गाइस, मैग्नेटिक मटेरियल है, डायइलेक्ट्रिक मटेरियल है, सेमी इंसुलेटर ऐसा कुछ मटेरियल नहीं, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following is correct for analogue electronics. Analogue electronics में जो मेमोरी स्टोर किए जाते हैं in the form of wave signal. Analogue electronics और डिजिटल सिग्नल में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एनालॉग और डिजिटल में क्या डिफरेंस रहता है? एनालॉग से हमारा कंटिन्यूस रहता है, जैसे वेव फॉर्म आपको दिखाई दे रही होगी। डिजिटल में डिस्क्रीट रहता है, एक तो वो वन रहेगा, नहीं तो हमारा जीरो रहेगा, ठीक है, या फिर जीरो या फिर one, right. So option B इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते देखते क्वेश्चन क्या पूछा गया, which parameter has a unit of mho per, ठीक है, ये मो पर मीटर, ठीक है, ये होता है हमारा यूनिट ऑफ कंडक्टिविटी। जैसे आपको रेजिस्टिविटी का पता ये पता होगा, वो आपको मैंने ऑलरेडी बताया था ओहम मीटर होता है। मैंने आपको बताया था काफी कबार जो एग्जामिनेशन में ओहम पर मीटर ऐसे मार्क करके आए गए और जिनकी वजह से उनका सिलेक्शन छूट चुका है, ठीक है। मैं बता देता हूँ ओहम मीटर्स होता है, लेकिन कंडक्टिविटी की बात किया जाए जिसको हम लोग सीमेंस में मेजर करते हैं वो होता है हमारा उसका मो, आ, मो पर मीटर, ठीक है। ये ओम को हम लोग इस तरीके से लिखते थे, इसको हम लोग कहते हैं मो, ठीक है, इन्वर्ट होता है एक दूसरे के।
Next question is which of the following is not an application of Kirchhoff's law. Kirchhoff's law का इसमें से कौन सा एप्लीकेशन है? हाई फ्रीक्वेंसी एसी सर्किट में हम लोग इसको इस्तेमाल नहीं करते। देखिए हालांकि सुपरपोजिशन नोडल वोल्टेज मेथड में या फिर ब्रांच वोल्टेज में, ब्रांच करंट में हम लोग इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, चाहे वो केसीएल हो या फिर केवीएल हो, या फिर मेंशन नहीं किया गया है। Okay, next question is which of the following is not a feature of microprocessor. Microprocessor का इसमें से कौन सा फीचर नहीं है? हाई कॉस्ट, क्या उसकी कॉस्ट हाई होती है क्या नहीं? लो पावर कंजम्पशन होता है, एक्सट्रीमली रिलायबल होता है और वर्साटाइल भी है वो। ऑप्शन बी इसका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is any continuous unidirectional succession of a branches transferred in a indicated direction of branch is called as. काफी कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज यूज की गई है, लेकिन इसका जो मीनिंग होता है ये SFG signal flow graph में इसका डेफिनेशन है, एज इट इज बुक में दिया हुआ, इसको हम लोग कहते हैं पाथ का। Any continuous unidirectional succession of branches transferred in a indicated transferred in a indicated direction of branch is called as a path, ठीक है। कोई भी हमारे पास में जो हमारे पास एसएफजी में सिग्नल फ्लो ग्राफ में हमारे पास में ये रहते हैं, ठीक है, पाथ्स रहते हैं, उसी का ये डेफिनेशन है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next question is which of the following principle is used in integrating meters. Integrating meter में देखिए गाइस, इंटीग्रेटिंग मीटर जो हमारे पास में इसमें आता है A H meter, ampere hour meter, उसमें जो है केमिकल इफेक्ट का इस्तेमाल किया जाता है। ध्यान में रखिएगा, इस तरीके से क्वेश्चन बन सकता है। तो आपको घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन जो मैंने आपको पढ़ा है कोर्स के अंदर, यूपीपीसीएल जेई के अंदर, बाकी जगह वही से आपको क्वेश्चन बन के आ रहे हैं। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following specification of a transformer is related to the voltage regulation. Voltage regulation से रिलेटेड इसमें से कौन सा स्पेसिफिकेशन रिलेटेड है? तो इंपिडेंस पर यूनिट या फिर हम लोग परसेंटेज में उसको ये स्पेसिफिकेशन हमारे ट्रांसफार्मर से रिलेटेड है। देखिए shape of transformer core, cooling medium, circulation type ये नहीं रहता हमारा, ठीक है। वोल्टेज रेगुलेशन की बात किया जाए तो ये इंपिडेंस या फिर पर यूनिट इंपिडेंस परसेंटेज में हम लोग निकालते हैं, ठीक है, परसेंटेज रेगुलेशन निकालते हैं या फिर कभी कभार पर यूनिट में भी इसकी वैल्यूज हम लोग कंसिडर करते हैं। सो बढ़ते हैं अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which of the following is not related to an induction machine. Induction machine से रिलेटेड इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? देखिए रिलायबल ऑपरेशन होता है उसका, डिजाइन सिंपल होती है और लो इनिशियल कॉस्ट होती है। लागत का जो खर्चा है उसका वो कम होता है, उसकी डिजाइन सिंपल होती है, ऑपरेशन उसका काफी रिलायबल है, लेकिन कांस्टेंट स्पीड विद लोड आप इसको सिंक्रोनस मशीन के साथ कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि सिंक्रोनस मशीन जो है वो सिंक्रोनस स्पीड पे रन होती है, कांस्टेंट स्पीड पे रन होती है विथ लोड, लेकिन इंडक्शन मशीन पे ऐसा कंडीशन नहीं होती है, इसलिए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा हमारा option A. Okay, I hope आपको यहाँ तक सेशन समझ में आ रहा होगा। इस सेशन को लाइक कीजिएगा और आपके दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। काफ़ी कम बार मैं कहता हूँ ऐसा, बट लेकिन काफ़ी कम बार हमने एस्पिरेंट को देखा कि अराउंड फिफ्टी परसेंट एस्पिरेंट जो है वो अभी तक अनसब्सक्राइब्ड है हमारे चैनल के साथ। जितना आप हमें सपोर्ट करोगे उतना ही मैं उसी तरीके से आपको अच्छे अच्छे सेशंस और रिसेंटली आपके आने वाले एग्जामिनेशन में, देखिए एग्जामिनेशन में प्रिपेयर करना वो आपका ही काम होता है, ठीक है, आप ही अच्छी तरीके से प्रिपेयर करते हो और ड्यू क्रेडिट सभी आपको दिया जाता है। लेकिन मैं आपके एग्जामिनेशन में जो आपको बारह महीने लगने वाले हैं। मैं ट्राई करता हूँ कि आपको तीन से चार महीने में उतने क्वेश्चंस और कॉन्सेप्ट समझा दूँ, ताकि आप घूम फिर के जाओ, आपको आपकी जो मेहनत होती है ढूँढने में, सर्च करने में कुछ कुछ कॉन्टेंट, उसमें वेस्ट ना हो, ठीक है। एक क्वेश्चन के पीछे या कॉन्सेप्ट के पीछे आप दस जगह घूमोगे, उससे बेटर मैं आपको ये दस मिनट में या फिर पंद्रह मिनट में उसको क्वालिटी कॉन्टेंट में आपको प्रोवाइड कर रहा था। इससे क्या होता है कि आपका प्रिपरेशन का टाइम कम हो जाता है और सिलेक्शन जल्दी होता है, ठीक है। ये बातें आपको समझिएगा। और ये कब होगा? जब आप हमें सपोर्ट करोगे, हमारे चैनल को लाइक करके, सब्सक्राइब करके और आपके सेशंस को दोस्तों के साथ शेयर करके, उसी तरीके से मैं आपको भी अच्छी से अच्छा कंटेंट डेफिनेटली प्रोवाइड करूंगा आपका हर एक एग्जामिनेशन के जो काम में आता है, ठीक है। अब देखिए डेसिमल इक्विवेलेंट पूछा गया बाइनरी डिजिट का 0.1। देखिए आप यहाँ पे कितना भी जीरो लगा ये इनसिग्निफिकेंट हो गया। तो हम लोग क्या करेंगे, इसके डेसिमल पॉइंट के राइट हैंड साइड में जो भी वैल्यूज जाती है तो two raised power minus one से मल्टीप्लाई करते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, one into two raised power minus one plus one into two raised power minus two plus देखिए जीरो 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 है, zero into two raised power minus three plus zero into two raised power minus four plus zero into two raised power minus four. ये इनसिग्निफिकेंट है, जीरो ही आना है इसका वैल्यू, लेकिन one into ten raised power two raised power minus one plus one into two raised power minus two का जो वैल्यू बनता है, एडिशन बनती है पॉइंट सेवन फाइव बनती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। एक नंबर सीरीज का सेशन मैंने डाल के रखा था गाइस, अगर आपने नहीं देखा होगा तो उसको डेफिनेटली जाके चेक कीजिएगा। ऑक्टल, हेक्सा, डेसिमल और बाइनरी, जिसमें any base to any base, मतलब आपको चाहे जो मर्जी पूछ ले वो आपको मैंने वहाँ पे पढ़ा के रखा है। तीस मिनट, बीस से तीस मिनट दीजिएगा, ठीक है, आपके स्टडीज़ के, और आपको ये सारी चीज़ें क्लियर होगी। और क्योंकि इसी पेपर में आपको दो क्वेश्चन वहीं से पूछे गए, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन को कलेक्ट करते हुए चलना रहता है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which type of control system does the actuating signal depends only on the input command and output has a no control over it. तो वो होता है हमारा ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। ये हमारा गेन है हमारा, ठीक है, ये हमारा इनपुट है और ये हमारा आउटपुट है, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है कि हमने कुछ इनपुट दिया और आउटपुट चेंज हो रहा है, लेकिन हमारे पास कोई भी फीडबैक पाथ नहीं है, ठीक है, जिसके कारण हमारे पास कोई भी कंट्रोल नहीं है। तो ये होता है हमारा ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, ठीक है। Next question is, which is essential semiconductor that behaves as a resistor with has a with has a negative with a negative uh, with a high देखिए क्वेश्चन में क्या पूछा गया, which is a essential semiconductor that behaves as a resistor. ऐसा कौन सा सेमीकंडक्टर है जो एज अ रेजिस्टर करके बिहेव करता है with high negative temperature coefficient of the resistance. मतलब क्या है, high negative temperature coefficient of resistance मतलब क्या है, जितना रेजिस्टेंस चेंज हो, जितना टेम्परेचर चेंज होगा उसके अकॉर्डिंगली हमारा रेजिस्टेंस वेरी करेगा। नेगेटिव टेम्परेचर कोएफिशिएंट है हमारा, ठीक है, पीटी से नहीं है, ठीक है, इन्वर्स में जाता है। तो ये हम लोग एज अ उसको हम लोग कहेंगे थर्मिस्टर है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर जाएगा। थर्मिस्टर का काफी बड़ा रोल प्ले होता है हमारे पास में टेम्परेचर सेंसिंग में, ठीक है। जो वेरिएशन होता है टेम्परेचर का उसको हम लोग अकॉर्डिंग टू the register में कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, और उसको कैलिब्रेट करके हम लोग हम लोग कंसिडर करते हैं कि इतना अगर हमारा टेम्परेचर वेरी है, इतना रेजिस्टेंस आ रहा है तो हमारा इतना टेम्परेचर होना चाहिए। तो ये हम काम कौन करता है, थर्मिस्टर करता है। हम लोग क्या करते गए, ऐसा जरूरी नहीं कि डायरेक्टली थर्म थर्मिस्टर के पास ऐसा कुछ भी फंक्शन है कि डायरेक्टली टेम्परेचर बता दे, वो सारी चीज़ें जो है इंटरनली कैलिब्रेट की जाती है हर एक चीज़ें में, ठीक है। कैलिब्रेट करना मतलब क्या कि एक क्वांटिटी को दूसरे क्वांटिटी में हम लोग रिलेट कर पाते हैं कि मान लो अगर वन डिग्री सेंटीग्रेड से चेंज हुआ यहाँ पे टेम्परेचर, तो यहाँ पे वन ओम का डिफरेंस आया, ठीक है, टू डिग्री से हुआ तो टू ओम का डिफरेंस है। तो हुआ क्या हमने कि अगर हमारा वन ओम से लेकर टू ओम तक रेजिस्टेंस चेंज हुआ तो हम लोग कंसिडर कर, कर सकते हैं एक से दो डिग्री सेंटीग्रेड तक हमारा जो है, ठीक है, दो डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर चेंज हुआ है। तो ये इन सारी वजह से हम लोग इसको एज अ सेंसिंग यूनिट्स को हम लोग वर्क में लेते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following instrument is suitable for measuring the current voltage and power, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग इलेक्ट्रोडायनामिक इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल करते हैं, थर्मोकपल नहीं, मूविंग आयरन नहीं और हमारा पीएमएमसी भी नहीं, ठीक है। यहाँ पे सब चीज़ों के लिए हम लोग ये इलेक्ट्रोडायनामिक इंस्ट्रूमेंट ये एक्सेसिबल है, हालांकि बाकी भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग वोल्टेज मेजर नहीं कर सकते पीएमएमसी से, लेकिन पावर की अगर हम लोग बात की जाए तो इलेक्ट्रोडायनामिक हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। Next question is which of the following material is used to make the filaments of a lamp. Lamp के फिलामेंट बनाने के लिए कौन सा इस्तेमाल करते हैं इस मटेरियल, तो उसमें से उसका जो करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, सिंपल सा क्वेश्चन है। Next question is what is the delta equivalent of a resistance between terminal two and three. ये थ्री देखिए टर्मिनल यहाँ पे वन है, ठीक है, ये टू है और ये थ्री है। टू टू थ्री के टर्मिनल में हमारे पास जो रेजिस्टेंस बनेगा यहाँ पे वो कितना रहेगा हमें क्वेश्चन में पूछा गया। ये स्टार टू डेल्टा कन्वर्जन हो गया। देखिए इसको करने के लिए क्या पे एट ओम्स है, सिक्स ओम्स, हम लोग क्या करेंगे एट प्लस सिक्स, ठीक है, प्लस इसके अपोजिट हम लोग इसकी इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन करेंगे eight into six divided by ये अपोजिट, ये आगे ये जो रेजिस्टेंस निकाल रहे हैं हम लोग इसके अपोजिट का रेजिस्टेंस लेते हैं डिवाइड बाय ट्वेल्व। इसको सॉल्व करोगे आप देखिए एट प्लस सिक्स हमारा कितना हो जाएगा fourteen plus eight into six divide by twelve, ये टू ज़ा आ जाएगा, ये थ्री ज़ा आ जाएगा, ये टू ज़ा, ठीक है। ओके, तो two into two will be four, four plus fourteen will be equals to eighteen. Option B इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। Next question is the characteristics curve that shows the relation between dash is also known as a mechanical characteristics of a DC motor. काफी बार आपको कह चुका होगा इसके आपको जो कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हो, ऐसा जरूरी नहीं कि आपको हर बार कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ लेना है कि किस तरीके से कैरेक्टरिस्टिक्स है, कौन सी है, बट आपको मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, पावर कैरेक्टरिस्टिक्स ये क्या क्या होती है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो मैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स हमेशा हम लोग स्पीड और टॉर्क के रिस्पेक्टिवली ड्रॉ करते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। जो स्पीड और कैरेक्टरिस्टिक्स रहती है डीसी मोटर की, उसी को हम लोग कहते हैं मैकेनिकल कैरेक्टरिस्टिक्स, उसका अल्टरनेट नाम है। Next question is which of the following is not an application of microprocessor. Microprocessor का एप्लीकेशन किस कौन सा नहीं है? देखिए हम लोग डिजिटल मिलीमीटर में हम लोग यूज करते हैं, फ्रीक्वेंसी सिंथेसाइजर्स में यूज करते हैं, फंक्शन जनरेटर में यूज करते हैं, लेकिन मूविंग आयरन मीटर में यूज नहीं करते। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is identify the symbol of above power electronic devices, ठीक है। तो ये जो पावर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है तो यहाँ पे जो है ये हो जाएगा हमारे पास में गेट टर्न ऑफ थायरिस्टर। ये जीटीओ का जो हमारा इस तरीके से भी सिंबल आ सकता है या फिर ये इस तरीके से जो बीच में लाइन आती है वो भी आपको आ सकती है, तो दोनों भी आपको सिंबल्स पता होना जरूरी है।
ओके, सो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। बढ़ते हुए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following devices work on the principle of two transistor model. तो वह है हमारा सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर, एससीआर जो है टू ट्रांजिस्टरी मॉडल पे, ट्रांजिस्टरी मॉडल पे वर्क करता है, ठीक है। इस तरीके से देखिए दो ट्रांजिस्टर को हम लोग कंबाइन करके हम लोग ये एससीआर को फॉर्म कर सकते हैं। इस तरीके से हमने, हम लोग इसको टू ट्रांजिस्टरी मॉडल एससीआर को कहते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following is correct for a semiconductor material. Semiconductor material से रिलेटेड इसमें से कौन सा रिलेटेड इसमें से कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है? तो देखिए कंडक्शन बैंड ऑलमोस्ट एम्प्टी होता है, ठीक है। कंडक्शन बैंड जो होता है वो हमारा ऑलमोस्ट एम्प्टी होता है, ठीक है। ये जंप जो होता है वो हमारे एक्सटर्नल, जब हम लोग सिग्नल अप्लाई करते हैं पीएन डिवाइसेस को तभी हमारा होता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, which of the following amplifier has the output directly proportional to the comparative changes between two input signal. इसमें से कौन सा जो एम्पलीफायर है दो वैल्यूज को कंपेयर करके आउटपुट हमें प्रोवाइड करता है, तो वो होता है डिफरेंशियल एम्पलीफायर। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सेम सर्किट मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ा चुका होगा सर, अपने आपको बताया था दो हमारे पास में सिग्नल्स है, ये हमारा वी वन हो गया और दूसरा है हमारे पास में वी टू, राइट। इसका डिफरेंस ये हमें आउटपुट दिखाई देता है, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन था। देखिए गाइस काफी सिंपल सा फंडामेंटल क्वेश्चन है, अगर आप हमारे साथ रेगुलरली जुड़े हुए हो तो आप देख सकते हो क्वेश्चंस को, लेवल ज्यादा हाई नहीं था, ठीक है। Which of the following statement is correct for a digital computer over analog computer. तो डिजिटल कंप्यूटर में जो है वो हमारे काउंटिंग ऑपरेशन के ऊपर वर्क करता है, ठीक है। बाकी तीनों भी ऑप्शन गलत हो जाएगी। सिंपल सा क्वेश्चन था। Next question is which parameter is equals to P R raise to the power one by two. मतलब क्या हो जाएगा पी आर, ठीक है, विच इज इक्वल टू हम लोग डिफाइन कर सकते हैं, ये हो जाएगा हमारा वोल्टेज, ठीक है। या फिर हम लोग इस, आ, इसको हम लोग लिख सकते हैं P R is equal to V square, P is equal to V square by R. देखिए यही फॉर्मूला था हमारा, P is equal to V square by R. या फिर हम लोग क्या लिखते हैं, P is equal to I square into R, ठीक है। One and the same thing है, लेकिन इसको लिखने का तरीका, अब ये अंडर रूट को हम लोग क्या लिखते हैं, P R raise to power one by two. देखिए वन बाय टू लिखना या फिर अंडर रूट लिखना वन एंड द सेम ही थिंग होता है, ओके। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। The last question of our session is which of the following statement is incorrect for a parallel resonance AC circuit. Parallel resonance AC circuit में इसमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, तो वह है हमारा the phase angle between the current and voltage is 90 degree zero. ये गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इसका पावर फैक्टर यूनिटी रहता है, ठीक है, कॉस फाई जीरो रहता है हमारा उसके इसमें, ठीक है, आ, नहीं, फाई जो है हमारा जीरो रहता है इसके इसमें, कॉस फाई जो है हमारा यूनिटी रहेगा, that means cos phi is equal to unity, phi जो हमारा जीरो रहेगा उसके इसमें। The current drawn is minimum, correct है, admittance of the circuit is minimum, right. Option A इसका करेक्ट आंसर आएगा था। तो ये था गाइस हमारा complete analysis over this GSECL paper जो अभी रिसेंटली फरवरी में हुआ था। आई होप आपको सेशन अच्छी तरीके से समझ में आएगा। कोई भी क्वेरी आती है तो प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करते हुए चलेगा। आपको हमसे जुड़ने के लिए क्या करना होगा इस, आपको हमें TELEGRAM Channel पे कनेक्ट करना होगा, ठीक है। जिस तरीके से आपकी क्वेरी रहेंगे उस तरीके से मैं आपको डेफिनेटली कनेक्ट करता हूँ। आपको हमारे चैनल COACHIFY और Electrical Engineering MCQs को यहाँ पे आपको क्लिक करके सब्सक्राइब करना है। रिसेंट सेशन आपको देखने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हो। एप्लीकेशन के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड करके कोर्सेज को भी ज्वाइन करके आपको मैक्सिमम बेनिफिट भी ले सकते हो। So thank you for watching this session guys, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट सेशन में।